कि वर्कम थ्टूडेंट्स आपका मेरी चैनल। साइंस क्लाश नंने बहुत सागत है। और आज हम आपको बताने जा रहे हैं जैप्टर ट्वेल ग्लास न th का उर्जा और शक्ति बता पिछले मनें बताएंग आपको और संदक्षन का नियम क्या होता है कि उरजा को ना तो कूत पन न किया सकता है और ना ही नस्ट किया जा सकता है ना ही नस्ट किया जा सकता है पुरे ब्रह्मान्ड में ना हम नस्ट कर सकते हैं उर्जा को केबल हम एक रूप से दूसरे में हम परिवर्तित कर सकते हैं ना नस्ट कर सकते हैं ना हम उत्पन्द कर सकते हैं केबल उर्जा के एक रूप को दूसरे रूप में हम परिवर्तित कर सकते हैं इसको हम कहते हैं उर्जा सन्नक्षन का नियम ठीक है केबल एक रूप को दूसरे रूप में परिवर्थ किया जा सकता है थीक है अब पूरे ब्रह्मांड में जो उर्जा का पूरा जो परिमान है है ना वो एक एक इस्थिर रहता वो नहीं बदल सकता पूरे ब्रह्मांड में कुल उर्जा को आ परिवर्फित रहती है क्यां इम परिवर्फित होती है को ईडार परिवर्फित विस्थित होती है निष्थ सोती है है इसका परिणाम इसका परिमान इस्थिर होता है अभी मैं समझाती हूं आपको यह उर्जा संद्रक्षण का नियम क्या है उर्जा जो संद्रक्षित रहती है केबल इसके एक रूप को दूसरे रूप में बदल सकती है और पूरे ब्रहमांड में इसका जो है परिमान जो है वो इस्थिर रहता है जैसे यह आपको एक दिखाया है पिंड दिखाया गया है यह उचाई पर कोई पिंड है और यह उचाई से गिरता है तो यहां पर इसकी जो केवल एक रूप से हम दूसरे में परिवर्टित कर रहे हैं तो कैसे परिवर्टित होती है यहां पर होती है इसकी इस्तितिष उर्जा है ना जहां पर इस रहता है इस्तितिष उर्जा कैसे होती है इसे जब भी तक आता है तो गतिष उर्जा में परिवर्टित यहां पर इसकी है गतिष उर्जा हो जाती है और फिर यहां पर गतिष उर्जा के बाद में फिर सोड़ी दर के दूर्जा में परिवर्थित किया जा सकता है पूरे ब्रहम्मान में जो एक कौन दूर्जा को दूसरे परिवर्थित कर सकते हैं जैसे आपको इस परिंग का उदाराण बताती हूं, यह सप्रिंग है यहां आमने कोई चीज लटका ही ठीक है तो यहां पर क्या है एसकी यहां पर ऐसकी स्थित्रीज ऊरजर जुमें कंद को क्या करा कि हमने थोड़ा सदिया ह। यजब हम नीचे बढ़ा देंगे इसके तो यहाँ पर से प्रिबर्तित हो जाएगी हैं है और यह फिर से पिंड जब है जब हम खेच के उंग्ली से छोड़ते हैं और फिर हम छोड़ देते हैं तो फिर पिंड अपनी पूर ववत्ताइब आ जाता है फिर यहां पर यह आ जाएगा इस प्रकार से इस्तिति जूर्जा हो गया है दिया नहीं कर सकते इसको हम बोलते उर्जा संदक्षण का नियम ब्रह्मान में कुरूर्जा निश्चित रहती है अभी आपको अगले उसमें बताई जागा किस प्रकार से एक उर्जा दूसरे में परिवर्तित होती है मेरा चैनल डिस्टेंस एजूकेशन है जिसमें आपको कुछ म नहीं दे सकते हैं मेरे इस से लाब बादवित हो सकते हैं और वैसे भी चैनल पर पड़ा हुआ कोई भी चैप्टरजिद आप खोल की देखेंगे तो मेरा जो है वह आप कभी भी इसको देख सकते हैं पढ़ सकते हैं मेरे ऑं-लाइण क्लासेस के वारि यौक्टर कूम सकते वर 9th and 10th UP Board and CBSC Board हमारा माध्यम हिंदी है तो हम हिंदी में ही आप लोगों को पढ़ाते हैं चैनल को देखने के लिए धन्यवाद